Bihar news में स्वागत है आपका दोस्तों, मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB LIVE। दोस्तों आज हो चुका है 18 february 2024। तो आज की पूरे Bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि KDB LIVE का ऐप आ चुका है। आप अब KDB LIVE की तमाम तर खबरों को KDB LIVE ऐप में देख सकते हैं। तो अभी जाइए प्ले स्टोर पर और सर्च कीजिए KDB LIVE, आ जाएगा। इसको इंस्टॉल कीजिए और अपना अकाउंट बना लीजिए। अकाउंट बनाने के बाद आप खुद से इस ऐप में न्यूज पोस्ट कर सकते हैं और दूसरे का न्यूज भी देख सकते हैं। तो आप अभी जाइए इस ऐप को इंस्टॉल कीजिए और दूसरे का न्यूज देखिए, पूरे Bihar की खबर को देख सकते हैं और खुद से भी खबरों को पोस्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब, अब बात करेंगे डेली न्यूज की। तो आज Bihar news की शुरुआत टॉप हेडलाइन के साथ करते हैं। तो बात करते हैं कि सावधान, नहीं किया लेन देन तो फिर बैंक खाते से सारे पैसे हो जाएंगे उड़नछू, जाने नया ट्रांजैक्शन नियम। पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के विभागों की होगी जांच, एनडीए सरकार का बड़ा फैसला। आज से बदलेगा Bihar का मौसम, हवा की रफ्तार होगी तेज, लापरवाही पड़ेगी भारी, मौसम विभाग का ताजा हाल। सीएम नीतीश कुमार के एनडीए में जाने पर असदुद्दीन ओवैसी की प्रतिक्रिया, बोले मैंने चेतावनी दी थी। बड़ी खबर, नियोजित शिक्षकों के लिए आयोजित होगी ऑफलाइन परीक्षा, शिक्षा मंत्री ने किया ऐलान। मंत्रिमंडल विस्तार में बीजेपी से दिख सकते हैं नए चेहरे, जेडीयू का पुराने पर भरोसा। हमने उन्हें छोड़ दिया, लालू के दरवाजा खुला रहता है, बयान पर बोले सीएम नीतीश कुमार। Bihar से बड़ी खबर, पूर्व सीएम राबड़ी देवी चुनी गई विधान परिषद में विपक्ष की नेता। Bihar में कचरे से बनेगी ट्रॉली बैग, ब्रांडेड कंपनियों को टक्कर, समझे कीमत और खासियत, आगे आपको बताएंगे इस बारे में विस्तार से। Bihar में ड्राइविंग लाइसेंस के लिए प्रमाण पत्र में घालमेल, मात्र पंद्रह सौ रुपये में मिल रहा है स्कूल का सर्टिफिकेट। क्या आपका बच्चा भी खेलता है मोबाइल पर गेम, दिमाग से लेकर के पढ़ाई तक होते हैं छह गंभीर नुकसान। सरकारी नौकरी ढूंढने वालों की हुई मौज, Bihar सरकार ने किया छियासी हजार चार सौ छिहत्तर शिक्षक पदों पर भर्ती का ऐलान, जाने लास्ट डेट और सैलरी। अब तो खत्म ही हो गया, इंडिया अलायंस में टूट पर सीएम नीतीश कुमार बोले, हमें तो नाम से भी था ऐतराज। सरकार युवाओं को संविदा मजदूर बनाना चाहती है, राहुल गांधी ने अग्निवीर को लेकर के बोला केंद्र पर हमला।
दिन में डॉक्टरी, रात में लूटपाट, ऐसे पकड़ा गया Bihar का शातिर लुटेरा, सरकार ने रखा था इनाम। कांग्रेस नेता कन्हैया ने केंद्र की मोदी सरकार पर किया हमला, कहा भारत जोड़ो न्याय यात्रा से घबरा गई है भाजपा, इस बार होगा सफाया। दोस्तों अब बात करेंगे विस्तार से, तो बात करते हैं कि लोकसभा चुनाव 2024 में पीएम मोदी को हराने के लिए विपक्षी गठबंधन ने इंडिया अलायंस बनाया। हालांकि चुनाव से पहले ही कई पार्टियों ने खुद को इंडिया से अलग करके एनडीए से हाथ मिला लिया, जैसे नीतीश कुमार। नीतीश कुमार ही इंडिया गठबंधन को एकजुट किया और वे भी बीजेपी में चले गए। और साथ ही साथ जयंत चौधरी की पार्टी आरएलडी ने भी सपा का दामन छोड़ करके एनडीए के साथ पकड़ ली है और बाकी कई सारे दल है जो एनडीए का साथ पकड़ा है। इस बारे में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, मैं गठबंधन के लिए इस नाम के पक्ष में भी नहीं था, क्योंकि मेरे मन में कुछ और था। अब तो खत्म हो गया है, गठबंधन बहुत पहले हो चुका था। अब मैं Bihar की जनता के लिए काम कर रहा हूं और करता रहूंगा। वहीं पर कल लालू प्रसाद यादव का बयान आया था और कहा था कि नीतीश कुमार के लिए आरजेडी का दरवाजा, महागठबंधन का दरवाजा खुला है। अब इसको लेकर के सीएम नीतीश कुमार ने कहा है कि कौन क्या बोलता है उसके चक्कर में मत आइए, हम सब एक साथ हो गए हैं, जब पहले जैसे पहले थे, जो गड़बड़ी हुई उसकी जांच होगी, चीजें ठीक नहीं चल रही थी इसलिए उन्हें आरजेडी छोड़ दिया। दोस्तों कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि सरकार चाहती है कि देश के युवा संविदा मजदूर बनकर के रह जाए, जब मजदूर बन जाए। केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए राहुल गांधी ने जवानों के प्रशिक्षण और सुरक्षा के लिए भारत के रक्षा बजट का उपयोग नहीं किया, नहीं करना चाहता है। उन्होंने कहा है कि आपको ना तो सेना में और ना ही रेलवे में या फिर किसी सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई में भर्ती किया जाएगा। क्यों? क्योंकि सरकार चाहती है कि आप संविदा मजदूर बने। उन्होंने आगे कहा कि उन्हें अग्निवीर नाम दिया गया है, लेकिन वे एक संविदा कर्मचारी है। ये सच है, वे जब चाहे बिना उससे पूछे, बिना पेंशन और फिर या फिर किसी मदद से उसे बर्खास्त कर सकते हैं, बाहर निकल सकते हैं, निकाल सकते हैं। दोस्तों Bihar पुलिस ने एक ऐसे लुटेरा को गिरफ्तार किया है, शातिर लुटेरा को गिरफ्तार किया है, जो दिन में डॉक्टरी करता था और रात में लूटपाट। जी हाँ, आप भी ये सुनकर के यकीन नहीं किए होंगे, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट सच है कि एक ऐसे लुटेरे गिरोह को दबोचा है जो दिन में तो डॉक्टर का काम करता था, डॉक्टरी करता था और रात में लूटपाट। आपको बता दूं कि एसटीएफ Bihar और मुजफ्फरपुर की पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए बोचहा थाना क्षेत्र की तुर्की भट्टा के समीप से पचास हजार के इनामी अपराधी डॉक्टर गिरोह के सदस्य कार्तिक कुमार उर्फ कार्तिक राज छोटू छोटन राज सहित चार को गिरफ्तार किया है। इस दौरान एक अपराधी मौके से फरार हो गया। सभी अपराधी वहां पर डकैती की योजना बना रहे। कार्तिक बोचहा थाना के सरवानी चक का रहने वाला है। वहीं पर एसएसपी राकेश कुमार ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया है कि डॉक्टर गिरोह के चार सदस्य को गिरफ्तार किया गया है।
एक फरार हो गया है, जिसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। इसमें विजय कुमार क्वाक डॉक्टर है, वह गांव में घूम घूम करके मरीजों का इलाज करता है। इस बहाने वे घर और फिर संस्थानों की रेकी भी करता था। यानी कि अब क्वाक डॉक्टर से भी भरोसा उठ गया है। जहां आपके घर में भी क्वाक डॉक्टर आते हैं इलाज करवाने के लिए, तो आप सावधान हो जाइए, सतर्क हो जाइए, उन्हें अपने घर में प्रवेश मत दीजिए। हो सकता है कि डॉक्टर के भेष में कोई ऐसे ही लुटेरा हो जो आपके घर में रेकी करता, रेकी करने आया हो, या दिन में तो डॉक्टरी करके जाता हो और फिर रात में आकर के आपके घर को लूट ले, लेता हो। आप सावधान रहिएगा। दोस्तों, Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने तंज कसते हुए कहा कि तेजस्वी यादव बेचारे बेरोजगार हो गए हैं। जब बेरोजगार की स्थिति में वे राहुल गांधी के साथ नहीं जाएंगे तो फिर कहां जाएंगे। जब उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर विश्वास जताते हुए कहा कि अब नीतीश जी पाला नहीं बदलेंगे। नीतीश कुमार भी बोल रहे थे कि 2005 की स्थिति अब किसी भी परिस्थिति में नहीं आने देंगे। जहाँ इस गठबंधन को छोड़ करके नीतीश जी अब कहीं भी नहीं जाएंगे, इस पर मुझे पूरा विश्वास है। उन्होंने ये भी कहा कि राहुल गांधी महागठबंधन के रूप में इंडी नाम की एक विरोधी गठबंधन बनाने का काम किया था, इसमें नीतीश कुमार भी आगे पीछे हो रहे थे। इंडी में लोगों का मिशन काफी गड़बड़ थे, जहां इन लोगों का मिशन ये नहीं था कि यहाँ बेरोजगारी दूर हो जाए, जहां ये भी नहीं था कि हमारा चंद्रयान जो चंद्रमा पर गया वह सफल हुआ है या फिर उस पर बात करें। भारत का इकोनॉमी विश्व में थर्ड इकोनॉमी के रूप में उभर रहा है, जहाँ इसकी चिंता उन्हें नहीं था। जहाँ उनकी चिंता बस एक ही थी कि भारत का प्रधानमंत्री कौन होगा। जहाँ उसी दिन मुझे ऐसा लगा कि इन लोगों का उद्देश्य ठीक नहीं है, जब ताश के पत्ते की तरह बिखर जाएंगे, और यही हुआ। पहले नीतीश कुमार जी खुद एनडीए में चले आए हैं, ममता जी का भी कुछ यही कहना है, दिल्ली में केजरीवाल भी कुछ अलग कह रहे हैं। ऐसी स्थिति में तेजस्वी जी बेरोजगार हो गए तो फिर राहुल जी के साथ नहीं जाएंगे तो कहाँ जाएंगे। दोस्तों, Bihar में राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के तहत सासाराम पहुंचे हैं, जहां तेजस्वी यादव उनकी गाड़ी ड्राइव करते हुए नजर आए, जिसको लेकर के भाजपा नेता सैयद शाहनवाज हुसैन ने कहा कि जब वो पिछले बार यात्रा पर आए तो फिर उनकी पूरी इंडी गठबंधन बिखर गई, यहां तक कि जो उनके सबसे बड़े साथी थे नीतीश कुमार, वही उन्हें छोड़ करके चले गए। जब अब एक बार फिर से वे Bihar दौरे पर आए तो फिर कहीं पूरी कांग्रेस को ही खत्म ना कर दे। शाहनवाज हुसैन ने इस दौरान तेजस्वी यादव पर भी बड़ा हमला करते हुए कहा कि वे पहले सरकार चला रहे थे, अब गाड़ी चला रहे हैं और कोई काम उनके पास नहीं है, क्योंकि सरकार में वे चले गए थे बिना चुने हुए। जब चुनी हुई सरकार तो बीजेपी जेडीयू की थी। तेजस्वी यादव के सत्रह महीने के कार्यकाल में लोगों को नौकरी देने के दावे पर हमला करते हुए पूर्व मंत्री ने कहा कि हम भी सत्रह महीने कार्यकाल में थे, या हमने तो नहीं कहा है कि हम इतने काम किए हैं, जबकि सत्रह एथेनॉल प्लांट हमने लगाए थे। इंडस्ट्री को जो लगी, जो उनके कार्यकाल में एक भी नहीं लगा लगा सके, जो मैंने किया था उसी का उद्घाटन करते हुए घूम रहे थे।
दोस्तों, Bihar की राजनीति में कयास लगाए जा रहे हैं कि एक बार फिर से नीतीश कुमार भाजपा को छोड़कर के लालू प्रसाद यादव के साथ जा सकते हैं। इसको लेकर के लालू प्रसाद यादव ने हवा तो दे दी, साथ ही साथ उस हवा का रुख अब सम्राट चौधरी के पास पहुंचा। जब हवा सम्राट चौधरी के पास पहुंचा तो सम्राट चौधरी ने कहा कि नीतीश कुमार हमारे साथ रहेंगे या लालू के साथ जाएंगे, ये तय नीतीश कुमार को करना है। यानी कि ये नीतीश कुमार को तय करना है कि वे किसके साथ जाएंगे। हालांकि ये आज तक जितने भी इधर इधर से उधर हुए हैं, नीतीश कुमार जब भी हुए हैं तो नीतीश कुमार की ही वजह से हुए हैं, यानी कि नीतीश कुमार ही तय करते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। आपको बता दूं कि Bihar में कल जिस तरह से आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और नेता विरोधी दल तेजस्वी यादव ने सीएम नीतीश कुमार की वापसी को लेकर के बयान दिया, उसके बाद से Bihar की राजनीतिक सरगर्मी काफी बढ़ गई है। ऐसे में इस बढ़ती हुई सरगर्मी और Bihar के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने और गर्म कर दी। सम्राट चौधरी ने कहा कि ये नीतीश कुमार जी को तय करना है कि उन्हें भाजपा के साथ रहना है या राजद के साथ, जब उनके अलावा इसे तय करने की जवाबदेही किसी दूसरे की नहीं हो सकती है। उधर तेजस्वी और राहुल गांधी के एक साथ जीप पर बैठने के सवाल पर सम्राट चौधरी ने कहा है कि स्वाभाविक है, दो भ्रष्टाचार के प्रतीक एक साथ है, एक Bihar की जनता को लूटने वाला है और दूसरा देश को लूटने वाला है, और आज दोनों एक साथ है। नीतीश कुमार ने 18 वर्षों में Bihar के विकास के लिए काम किया है और आगे भी करेंगे। दोस्तों, Bihar में नौकरी करने वाले नियोजित शिक्षकों के लिए एक बड़ी खबर सामने आ रही है। ताजा रिपोर्ट के मुताबिक Bihar में 500 से ज्यादा नियोजित शिक्षकों की नौकरी जा सकती है। इसको लेकर के विभाग के द्वारा कार्रवाई करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। खबर के अनुसार Bihar सरकार Bihar के नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने जा रही है। ऐसे में विभाग ने छह महीने से ज्यादा समय तक गायब रहने वाले शिक्षकों को नौकरी से बर्खास्त करने को कहा है। इसको लेकर के विभाग ने सभी जिलों को दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। आपको बता दें कि Bihar में पाँच सौ बिरासी ऐसे शिक्षक हैं जो छह महीने से ज्यादा समय से गायब हैं। इनमें से तेरह शिक्षकों को बर्खास्त कर दिया गया है, जबकि दस टीचर निलंबित हुए हैं। जब विभाग ने आदेश जारी करते हुए कहा कि ये नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी ना बने या इससे पहले इन्हें बर्खास्त किया जाए। दोस्तों, क्या मोदी सरकार देश को हिंदू राष्ट्र बना देंगे? जी हां, इसको लेकर के एक बड़ी बात सामने आई है। प्रशांत किशोर ने कहा कि अब मोदी जी को हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए कदम आगे बढ़ा देना चाहिए। मोदी जी को अब हिंदू राष्ट्र बनाने की प्रक्रिया शुरू कर देनी चाहिए। आपको बता दूं कि नरेंद्र मोदी से लेकर के राहुल गांधी तक के चुनाव रणनीतिकार रहे प्रशांत किशोर ने भाजपा को सलाह दी है कि आखिर कब पार्टी को हिंदू राष्ट्र की ओर ध्यान देना शुरू कर देना चाहिए। उन्होंने ये भी बताया है कि कैसे 2024 में प्रधानमंत्री मोदी के लिए या भाजपा के खिलाफ वोट होगा, विपक्ष कैसे अपने मौके बर्बाद कर रहा है और क्यों नीतीश कुमार में नीतीश कुमार एनडीए में चले गए हैं। एक न्यूज चैनल से बातचीत करते हुए प्रशांत किशोर ने ब्रांड मोदी पर बात करते हुए कहा कि 2024 में वोट पीएम मोदी के पक्ष में या फिर विपक्ष में होगा। वोटर्स उनकी विचारधारा, उनकी कार्यशैली, उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, इसके बारे में चर्चा भी करेंगे, लेकिन यह स्पष्ट है कि वोट मोदी के नाम पर ही होगा। विपक्ष से जुड़े एक सवाल पर प्रशांत किशोर ने कहा है कि विपक्षी दल या फिर संगठन कमजोर हो सकते हैं, लेकिन भारत के विपक्षी कमजोर नहीं है। जी हाँ, इसमें से बहुत से लोग सोचते हैं कि पिछले दस वर्षों में मोदी ने एक तरफा काम किया है, लेकिन ये सच नहीं है। विपक्ष के पास कम से कम तीन मौके थे, यानी कि 2015, 16, 18 वो प्रधानमंत्री मोदी को घेर सकते थे, लेकिन विपक्ष ने कुछ नहीं किया। इससे भाजपा को वापसी करने का मौका मिला। हिंदुत्व से जुड़े हुए सवाल पर प्रशांत किशोर ने कहा कि मान लीजिए कि जो लोग भाजपा के हिंदुत्व में विश्वास करते हैं वे उनके साथ है। भाजपा के पास संगठन है, मैसेज है, मशीनरी है, लेकिन वोट देने गए 100 लोगों में से केवल अड़तीस ने बीजेपी को वोट दिया, बाकी बासठ ने उनके खिलाफ वोट किया है। यानी कि ये ऐसे लोग हैं जो हिंदुत्व के बावजूद भी, संगठन के बावजूद भी, ताकत के बावजूद भाजपा के खिलाफ में वोट करते हैं, वोट किया है। अब चुनौती यह है कि इस बासठ का बहुमत कैसे हासिल किया जाए, मैं हिंदुत्व का मुकाबला कैसे किया जाए, इस पर समय बर्बाद नहीं करूंगा। प्रशांत किशोर ने कहा है कि मुझे हिंदू समाज में कोई बड़ा, बहुत बड़ा बदलाव नहीं दिख रहा है। ऐसा नहीं है कि एक समुदाय के रूप में हिंदू अधिक कट्टरपंथी हो रहे हैं, अचानक हिंदू मुसलमान से नफरत करने लगे हैं। हम हिंदू राष्ट्र चाहते हैं, ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा है कि जब भाजपा को 55 प्रतिशत हिंदुओं का समर्थन मिल जाए तब सनातन धर्म रा, हिंदू राष्ट्र के आह्वान पर ध्यान देना शुरू कर देना चाहिए। उन्होंने कहा है कि ऐसा करने के लिए कम से कम 55 से 60 प्रतिशत हिंदुओं का आवश्यक है। दोस्तों, बिहार में सरकार से अलग होने के बाद तेजस्वी यादव ने एक बार फिर से लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट गए हैं। जब पिछले दिनों उन्होंने अपनी पार्टी के विधायक, पूर्व विधायक, विधायक, सांसद एवं पूर्व सांसदों के साथ ही आरजेडी पदाधिकारियों की बैठक की थी और उसमें लोकसभा चुनाव की तैयारी को लेकर के कई तरह के निर्देश दिए थे। और अब अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाने और फिर मतदाताओं में विश्वास बढ़ाने के लिए तेजस्वी यादव खुद जनविश्वास यात्रा पर निकल रहे हैं। मिल रही जानकारी के अनुसार लोकसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले ही तेजस्वी यादव बिहार के विभिन्न जिलों का दौरा जन विश्वास यात्रा के जरिए करना चाह रहे हैं। या इसके लिए जन विश्वास यात्रा का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। इस शेड्यूल के अनुसार 20 फरवरी को मुजफ्फरपुर से यात्रा की शुरुआत हो रही है। तेजस्वी यादव 20 फरवरी से यात्रा की शुरुआत मुजफ्फरपुर के सकरी मोड़ पर जनसभा को संबोधित करते हुए करेंगे और फिर उसी दिन सीतामढ़ी और शिवहर पहुंचेंगे। वहीं 21 फरवरी को मोतिहारी, बेतिया, गोपालगंज, 22 फरवरी को छपरा, सीवान और आरा, 23 फरवरी को बक्सर, रोहतास और औरंगाबाद, 24 फरवरी को गया, नवादा और जहानाबाद, 25 फरवरी को वैशाली, समस्तीपुर, दरभंगा और मधुबनी, 26 फरवरी को सुपौल, अररिया, पूर्णिया, मधेपुरा, 27 फरवरी को सहरसा, खगड़िया, मुंगेर और बेगूसराय का दौरा करेंगे। और इसी महीने के अंतिम दिन उनतीस फरवरी को कटिहार, भागलपुर, बांका और जमुई में इस यात्रा का समापन करेंगे। जहां आरजेडी और तेजस्वी यादव की तैयारी मार्च महीने में पटना समेत कई इलाकों में बड़ी रैली करने की भी है। दोस्तों, क्या बिहार में एक बार फिर से खेला होगा? जिस जिस खेल की बात कही थी वह खेल अभी फ्लोर टेस्ट के बाद भी खत्म नहीं हुआ है। अब ये तमाम सवाल उस समय उठने शुरू हो गए हैं जब भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान तेजस्वी यादव ने अपने शब्दों से ये संकेत दिया है। दरअसल भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान तेजस्वी यादव ने कहा कि हम भोले भाले लोग हैं और हम नीतीश जी के साथ, नीतीश जी को साथ लेकर के चलेंगे। यानी तेजस्वी यादव को अभी भी नीतीश कुमार के साथ आने की उम्मीद है या फिर तेजस्वी और नीतीश कुमार ने मिलकर के कोई नया प्लान तैयार किया है। या क्योंकि इससे पहले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी नीतीश कुमार की वापसी को लेकर के साफ तौर पर कहा कि यदि नीतीश आते हैं तो फिर उनका स्वागत करेंगे। या तेजस्वी यादव ने कहा है कि आप सब भली भांति जानते हैं हमारे मुख्यमंत्री कैसे हैं, वे किसी की बात नहीं सुनना चाहते हैं। वे कहते थे कि मर जाऊंगा लेकिन भाजपा में नहीं जाऊंगा। हम लोग भोले भाले लोग हैं, इसलिए इस बार किसी भी कीमत पर चाहे जितना भी सहना पड़े, कितना भी कुर्बानी देना पड़े, हम नीतीश कुमार को लेकर के चलेंगे और 2024 में भाजपा और नरेंद्र मोदी को सत्ता से बेदखल करने का काम करेंगे। इसके आगे तेजस्वी यादव ने कहा कि बीजेपी नफरत की राजनीति करती है, झूठ का प्रचार करते हैं। मोदी जी झूठ बोलने की फैक्ट्री है, मैन्युफैक्चर है, डिस्ट्रीब्यूटर है। हम चाहते हैं कि समाज के हर वर्ग का विकास हो। जाति गणना से हर किसी को फायदा होगा, हम लोग डरने वाले नहीं हैं। खबर पूर्णिया से सामने आई है। पूर्णिया के अमौर में एसबीआई के सीएसपी संचालक से हुई एक लाख रुपए की लूट का सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। वीडियो में हथियार से लैस बेखौफ बदमाश महज 35 सेकंड में सीएसपी संचालक से लूट की वारदात को अंजाम देते हुए दिख रहा है। जहाँ घटना बीते गुरुवार की है, जब वहीं इसका सीसीटीवी फुटेज अब सामने आया है। जब पुलिस सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई तस्वीरों के आधार पर बदमाश की धरपकड़ में जुट गई है। जहाँ घटना की जानकारी देते हुए पीड़ित एसबीआई सीएसपी संचालक इंद्रदेव प्रसाद शाह ने बताया है कि रोजाना की तरह ही वे बीते गुरुवार को अमौर के बागडर गांव के वार्ड नंबर आठ स्थित घर से दल मालपुर हाट अपने सीएसपी सेंटर पहुंच रहे थे, जिसके बाद सुबह करीब सवा सात बजे एक बाइक पर सवार दो बदमाश उसके पीछे आधम के एक बदमाश बाइक पास खड़ा करके रेकी की तो ये दूसरा सीएसपी सेंटर पर अंद के अंदर घुस गया। जब तक कुछ समझ पाते बदमाश ने तब तक कमर से पिस्तौल निकाली और फिर उसके सामने तान दिया। बदमाश ने बगैर किसी देरी के कैश से भरा बैग देने को कहा। जब बैग में एक लाख रुपए कैश के अलावा finger device, laptop charger, CSP ID card, CSP Aadhaar card और फिर पैन कार्ड की छाया प्रति समेत कई दूसरे दस्तावेज से दस्तावेज थे। जब बेखौफ बदमाश सब कुछ लेकर के चले गए। घटना के बाद लूटपाट की सूचना के बाद सीएसपी सेंटर में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो चुकी है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर बदमाशों की पहचान में पुलिस जुटी है। जहाँ इनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। बेहद जल्द ही बदमाश लाखों सलाखों के पीछे होंगे। जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव ने कहा कि जाति आधार, जाति और धर्म के नाम पर आम आवाम को गुमराह करने वाले लोगों से सावधान रहने की जरूरत है। ये सभी सत्ताजीवी जो सत्ता में बने रहने के लिए आम आवाम की ज़िंदगी दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते हैं। जहाँ अपने सत्ता स्वार्थ में ऐसे लोगों ने देश की व्यवस्था को पंगु बना दिया है। जहाँ ऐसे लोग स्वयंभू बनने की चाहत में सरकारी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। वे गुरुवार को नागरिक उड्डयन विरोध समिति गुवासी की बैठक में किसानों से मिलकर के समस्या सुनने के बाद लोगों को संबोधित कर रहे थे। मुलाकात के दौरान किसानों ने बताया है कि उन लोगों के पास खेती ही एकमात्र उपाय है, जब वे सभी अपने बच्चों के भविष्य के लिए चिंतित है। जब उनसे उनका खेत ही छीन लिया जाएगा तो फिर तब वे क्या करेंगे। पप्पू यादव ने किसानों की बात सुनने के बाद कहा कि सरकार किसानों से उनकी जमीन के बदले चार गुना जमीन दे, जैसे वे पूंजीपतियों का कर्ज माफ़ कर देते हैं, जहाँ उस तरह किसानों को भी मुआवजा मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि यहाँ किसानों की लड़ाई 20 वर्षों से जारी है, लेकिन किसानों की मांग को पूछने वाला कोई नहीं आया है। देश किसानों से है, फिर भी किसानों पर जुल्म हो रहा है। उन्होंने कहा है कि जिस स्वामीनाथन को सरकार भारत रत्न देती है, किसानों के लिए उनकी ही रिपोर्ट को सरकार मानने से इनकार करती है। अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो आपके लिए बड़ी खबर है, क्योंकि बिहार में 21 फरवरी से फिर से बारिश हो सकती है। आपको बता दें कि पटना सहित बिहार के क्षेत्रों में एक बार फिर से मौसम बदल सकता है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ आज दस्तक देने वाला है। ये हिमालय के पश्चिमी क्षेत्र में दस्तक देगा। इससे पहाड़ी इलाकों में ठंड बढ़ेगी। बिहार में भी हवा के रुख में बदलाव होने की संभावना है। उत्तरी पछुआ हवा की बजाय दक्षिणी पूर्वी हवा चलने के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार इस पश्चिमी विक्षोभ के उत्पन्न होने से 21 और 22 फरवरी को पटना समेत दक्षिणी बिहार में कहीं कहीं आसमान में बादल छाए रहेंगे और हल्की बूंदाबांदी होने का भी पूर्वानुमान जारी किया गया है। वहीं उत्तरी बिहार में हल्की से मध्यम स्तर मध्यम होने की बारिश होने की संभावना है। विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान के अनुसार अगले दो दिनों तक बिहार के तापमान में कोई भी ज्यादा बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। जहां इसके तीन दिन बाद न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री की बढ़ोतरी के अनुमान है। सीमांचल आए हुए असदुद्दीन ओवैसी ने नीतीश कुमार को गिरगिट से भी बदतर बताया है। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि नीतीश कुमार को देख करके गिरगिट भी शर्मा जाए और कहेगा कि मुझे शर्म आती है इनको देख करके। यही नहीं, असदुद्दीन ओवैसी ने नीतीश कुमार के साथ साथ तेजस्वी यादव पर भी हमला बोला है। एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने शुक्रवार को बिहार के किशनगंज में सभा को संबोधित किया, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि पाला बदलने में सीएम नीतीश गिरगिट से भी कम नहीं है। गिरगिट जिस तरह से रंग बदलता है, ठीक उसी तरीके से सीएम नीतीश कुमार भी कभी राजद कभी भाजपा की तरफ पलटा पलटी करते रहते हैं। असदुद्दीन ओवैसी ने आगे कहा कि नीतीश कुमार से पूछेंगे तो फिर अल्फाज चाप चाप करके बोलेंगे कि हम मर जाएंगे लेकिन वापस इधर नहीं जाएंगे। नीतीश कुमार और गिरगिट को सामने रख दिया जाए तो फिर गिरगिट कहेगा कि मुझे इनसे शर्म आती है इससे। उन्होंने तेजस्वी यादव पर भी तंज कसा, कहा कि वे रसगुल्ला समझ करके हमारे चार विधायकों को खा गए। दरअसल असदुद्दीन ओवैसी दो दिवसीय दौरे पर किशनगंज आए हुए थे, जहां उन्होंने जिले के पोवाखाली में जनसभा को संबोधित करते हुए मजाकिया लहजे में कहा कि सुनने में आया है कि घड़ी में शाम के पाँच बजते हैं तो नीतीश कुमार बोलते हैं कि सुबह के पाँच बज रहे हैं, अब सच है क्या मुझे नहीं मालूम। असदुद्दीन ओवैसी ने वर्तमान में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर जमकर के निशाना साधा, जहां साथ ही उन्होंने अपने चार विधायकों के टूटने के लिए तेजस्वी को जिम्मेदार ठहराया है। उन्होंने कहा कि नोटों के बल पर मेरे चारों विधायकों को खरीद लिया गया है, आखिर क्या हुआ जो तेजस्वी यादव को उसके चाचा छोड़ करके चले गए। बिहार में मुसलमानों का वोट किसी की जागीर नहीं है, सीमांचल की जनता इस बार अपने लीडर के लिए वोट करेगी। ये बातें मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि ये बातें एआईएमआईएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने सीमांचल में कही है। आपको बता दें कि किशनगंज के ठाकुरगंज प्रखंड के नगर पंचायत पोवाखाली के मेला ग्राउंड मैदान में एआईएमआईएम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए सभी पार्टियों पर जमकर के हमला बोला। जनसभा को संबोधित करते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि आने वाले लोकसभा चुनाव में हमारे किशनगंज लोकसभा के उम्मीदवार अख्तरुल ईमान को अपार बहुमत से जिता करके लोकसभा भेजें और फिर जब हमारे सांसद जीत करके लोकसभा जाएंगे तो फिर इनका सिर झुका नहीं रहे नहीं होगा, बल्कि ये अपने सिर को ऊंचा करके चलेंगे। जब वहीं उन्होंने कहा कि हमारा सिर किसी के सामने नहीं झुकता है, अगर झुकता है तो सिर्फ अल्लाह के सामने और आम जनता के सामने झुकता है। वहीं असदुद्दीन ओवैसी ने जदयू राजद कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि अल्पसंख्यक वोट किसी जागीर नहीं है। सभी पार्टियों के नेताओं ने सीमांचल को ठगने का काम किया है। सीमांचल और पूरे बिहार को प्रगति के रास्ते पर लाए बगैर मैं चुप नहीं बैठूंगा तथा धोखाधड़ी को समाप्त करके सीमांचल को उसका हक दिलवाने तक खामोश नहीं रहूंगा। वहीं पर असदुद्दीन ओवैसी ने नीतीश कुमार पर भी करारा हमला बोला, जहां करारा निशाना साधते हुए कहा है कि नीतीश कुमार एआईएमआईएम को बीजेपी की बी टीम बोलती थी, लेकिन आज देखिए कहीं नीतीश कुमार बीजेपी की गोद में जाकर के बैठने का काम किया है। असदुद्दीन ओवैसी ने राजद नेता तेजस्वी यादव पर भी हमला बोलते हुए कहा कि इन लोगों ने हमारे पार्टी के चार विधायकों को तोड़ने का काम किया है। उन्होंने कहा कि तुम हमारे विधायकों को तोड़ो, तोड़, तोड़े हो, लेकिन इस बार सीमांचल की जनता जरूर सबक सिखाएगी। दोस्तों, बिहार में रहने वाले लोगों के लिए एक बड़ी खबर सामने आ रही है। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक बिहार में लगान का फिर से निर्धारण होने वाला है। इसको लेकर के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा तैयारियां की जा रही है। जल्द ही इस पर फैसला लिया जाएगा। खबर के अनुसार बिहार में इस समय जमीन का सर्वे चल रहा है। जमीन सर्वे की प्रक्रिया पूरी होने के बाद बिहार में नए सिरे से जमीन का लगान का निर्धारण किया जाएगा। इसके लिए विभाग के स्तर पर लगान और काल गुजारी की समीक्षा की जा रही है। आपको बता दूं कि बिहार में सर्वे के बाद खतियान और नक्शा के आधार पर ही जमीन के दाखिल खारिज समेत अंचल के सभी कार्य किए जाएंगे, जिस साथ ही साथ जमीन से संबंधित सभी तरह के कार्य और फिर उसकी प्रक्रिया को ऑनलाइन कर दिया जाएगा। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार नए सर्वे होने के बाद बिहार में जमीन का नए सिरे से लगान तय किया जाएगा और लोगों से लगान की वसूली की जाएगी। हालांकि अभी तक विभाग के द्वारा इसके बारे में आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है। खबर पूर्णिया से सामने आई है। यहाँ पर पूर्णिया में कार से भारी मात्रा में प्रतिबंधित कोडिन युक्त कफ सिरप की खेप बरामद की गई है। पुलिस ने इस खेप के साथ कटिहार के एक तस्कर को भी पकड़ा है, जहां तस्कर प्रतिबंधित कफ सिरप की इस खेप को सहरसा से पूर्णिया लेकर के आ रहे थे, जहां पुलिस ने कार से चौदह कार्टून में 1620 बोतल कफ सिरप बरामद किया है। पकड़े गए तस्करों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया है। जब गिरफ्तार तस्कर की पहचान कटिहार जिले के हरिगंज के रहने वाले डोमन शाह के बेटे प्रदीप कुमार शाह के रूप में हुई है। आपको बता दूं कि पूर्णिया के के नगर थाना अध्यक्ष नवदीप गुप्ता ने कहा कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि कुछ लोग बाहर से प्रतिबंधित कफ सिरप की तस्करी करके पूर्णिया ला रहे हैं। इसी के बाद एसपी उपेंद्र नाथ वर्मा के निर्देश पर के नगर थाना क्षेत्र के पूर्णिया सहरसा एनएच एक सौ सात वन भाग चौक से लगे मुस्कान होटल के समीप सघन वाहन चेकिंग अभियान चला करके वाहन जांच की गई। जांच के क्रम में गश्ती दल ने कार चालक को रुकने का इशारा किया, जिसके बाद कार चला रहे तस्कर ने कार साइड में लगा करके भागने की कोशिश की। हालांकि भागने के क्रम में पुलिस ने इस तस्कर को पकड़ लिया।
दोस्तों, भारत सरकार की ओर से राशन कार्ड को आधार से लिंक कराने की अंतिम मौका दिया है। इसके लिए लाभुकों को 31 मार्च तक आधार से लिंक कराने की अंतिम तिथि निर्धारित की है। जब Bihar में राशन कार्ड में फर्जीवाड़ा रोकने के लिए आधार सीडिंग का कार्य पिछले कुछ महीने से तेज गति से चल रही है, जहां अब तक बिरासी प्रतिशत लाभुकों का राशन कार्ड आधार सीडिंग हो चुका है। बचे हुए अठारह प्रतिशत लाभुकों को इसी वित्तीय वर्ष में अपना राशन कार्ड को आधार से लिंक करना होगा। अगर जो लाभुक आधार से लिंक नहीं कराएंगे तो फिर उनका राशन कार्ड रद्द हो सकता है। आपको बता दूं कि पिछले साल ही आधार कार्ड से लिंक नहीं होने वाले राशन कार्ड को रद्द करने का निर्देश दिया था, लेकिन ऐसे लाभुकों को अब आधार कार्ड से लिंक करने के लिए इकतीस मार्च 2024 तक निर्धारित मौका दिया गया है। दोस्तों, Bihar से बड़ी खबर सामने आई है। Bihar की पूर्व सीएम राबड़ी देवी विधान परिषद में विपक्ष के नेता चुनी गई है। आपको बता दूं कि राबड़ी देवी यादव एक भारतीय राजनीतिज्ञ है जो पूर्व में Bihar के मुख्यमंत्री के रूप में तीन बार कार्य कर चुकी है। दोस्तों, Bihar में दो बैलों को अपने मालिक की गलती का सजा भुगतना पड़ रहा है। जी हाँ, कस्टडी में खाना पीना भी छोड़ दिया है। जब बैलों को पुलिस के द्वारा कस्टडी में ले लिया गया है, लेकिन बैल कस्टडी में खाना पीना छोड़ दिया है। आपको बता दूं कि Bihar से ऐसा मामला सामने आया है जो सुर्खियां बटोरने का काम कर रहा है। दरअसल गोपालगंज जिला के उत्पाद विभाग के लिए दो बैल जी का जंजाल बन गए हैं। उत्पाद विभाग की कस्टडी में पहुंचे दोनों बैलों ने खाना पीना भी छोड़ दिया है। दरअसल यह पूरा मामला Bihar के गोपालगंज जिले का है, जहां अपने मालिक की गलती की सजा दो बैलों को भुगतनी पड़ रही है। उत्पाद विभाग के मालखाना परिसर में खड़े दोनों बैल मालिक की याद में खाना पीना भी छोड़ चुके हैं। बताया जाता है कि 14 फरवरी को जादवपुर थाने के पतहरा बांध से बैलगाड़ी का पर कार्टून में लदी हुई भारी मात्रा में शराब बरामद की गई। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि धंधेबाज बैलगाड़ी से शराब की तस्करी कर रहे हैं। जब पुलिस को देख करके तस्कर बैलगाड़ी छोड़ करके फरार हो गए। जब उत्पाद विभाग द्वारा जब्त बैलगाड़ी नौ सौ तिरसठ लीटर शराब बरामद की गई है। बैलगाड़ी और दोनों बैलों को उत्पाद विभाग की टीम ने खुद से गाड़ीवान बनकर के माल खाना लाया और फिर उत्पाद स्पेशल कोर्ट में बैलों को पेश किया गया। अब इन बैलों को क्या पता था कि इनका मालिक इनसे कानून के विरुद्ध काम करवा रहा है। यह मद्य निषेध एवं उत्पाद विभाग की विशेष अदालत ने दोनों बैलों को देखने के बाद विभाग के अधिकारियों को जिम्मेदारी बना करके किसी भी किसान को सौंपने को कहा है। फिलहाल दोनों बैल मालखाना परिसर में उत्पाद विभाग के कस्टडी में है। पुलिस के लिए सबसे परेशानी का कारण बैलों को रखने की है। जब बैलों को खिलाने पिलाने की समस्या पुलिस के सामने है। दोस्तों, Bihar के भागलपुर में अब कचरे से ट्रॉली बैग बनाया जाएगा। जब ब्रांडेड कंपनियों की तुलना में इसकी कीमत तीन गुना कम होगी। यह अप्रैल से बियाड़ा में कई तरह के ट्रॉली बैग बनने की संभावना है। स्टार्टअप पॉलिसी के तहत खरीफ प्रखंड के तेलघी निवासी नंदिकेश ट्रॉली बैग की यूनिट बियाड़ा में स्थापित करेंगे। जहां इसके लिए उन्हें जल्द ही एक करोड़ रुपए भी सरकार से मिलेगा। जब भागलपुर समेत आसपास के जिलों से कचरे की व्यवस्था की जा रही है, जहां इसके लिए बात हो चुकी है। रॉ मटेरियल के लिए सारी सुविधाएं अपने क्षेत्र में उपलब्ध है। जब रुपए मिलते ही मशीन और फिर यूनिट सेटअप हो जाएंगे। नंदीकेश ने बताया है कि कचरा को गला करके पहले दाना तैयार किया जाएगा, जहां उसके बाद फाइबर की मदद सीट बनेगी। जय यहाँ फिलहाल प्रतिदिन 200 से अधिक ट्रॉली बैग बनाए जाएंगे। युवा उद्यमी ने बताया है कि बिहार में बिक रहे ब्रांडेड कंपनियों की तुलना में भागलपुर में तैयार ट्रॉली बैग काफ़ी सस्ता होगा। अगर किसी की कीमत तीन हज़ार रुपये में बाजार में है तो फिर यहाँ एक बैग एक हज़ार में मिल जाएगा। इसके क्वालिटी भी काफ़ी बेहतर होगी। उम्मीद है कि बाजार में ट्रॉली बैग ग्राहकों को खूब पसंद आएगी। यहाँ ये कई रंगों में उपलब्ध होगा। ट्रॉली बैग की यूनिट खुलने के बाद यहाँ प्रत्यक्ष और फिर अप्रत्यक्ष रूप से 200 लोगों को रोजगार मिलेगा। उद्यमी ने बताया है कि बैग उद्योग में यहाँ काफ़ी संभावना है। कई प्रतिभाशाली युवक उनके संपर्क में हैं, जिन्हें यूनिट में रोजगार दिया जाएगा, जहाँ उनको अच्छी सैलरी भी दी जाएगी। इसमें मार्केटिंग के लिए कई युवाओं को रखना रखा जाएगा। जिला उद्योग केंद्र महाप्रबंधक मनीष कुमार ने बताया है कि नंदिकेश उभरता हुआ उद्यमी है, यूनिट जल्द ही लग जाएगी और इसकी कागजी प्रक्रिया चल रही है। दोस्तों, राहुल गांधी की न्याय यात्रा के दौरान शुक्रवार को चेनारी प्रखंड के टेकारी में आयोजित किसान पंचायत में नेता प्रतिपक्ष विजय तेजस्वी यादव ने भाजपा के साथ साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भी जोरदार हमला बोला है। जहां अपने संबोधन के दौरान पूर्व उप मुख्यमंत्री ने कहा कि देश में मुद्दा पर नहीं मोदी पर बात हो रही है। जब किसानों से मिलने के लिए उनके पास समय नहीं है, लेकिन प्रियंका चोपड़ा से मिलने के लिए है। जब बिहार में जातिगत जनगणना हमारे एजेंडे में था, जब हम बिहार में सत्ता में आए तो फिर पाँच लाख युवाओं को नौकरी देने का काम किया। जब अभी हम और नौकरी देते दे रहे थे, जब तब तक नीतीश कुमार ने पाला बदल दिया। जब इससे बेरोजगार युवाओं की उम्मीद को धक्का लगा है। जहाँ माफ़ी मांग करके दोबारा महागठबंधन में शामिल हुए थे, जहाँ कहते थे कि अब दोबारा ऐसा गलती नहीं करेंगे। जब तब सोचा कि देश में सांप्रदायिक ताकतों को रोकने के लिए एक बार फिर से हम नीतीश जी के पास जाएंगे, जिससे 2024 में भाजपा को सत्ता से भगाया जा सके। दोस्तों, क्या आपका बच्चा भी मोबाइल पर गेम खेलता है? अगर इसका जवाब हाँ है तो आप संभल जाइए, क्योंकि दिमाग से लेकर के पढ़ाई तक छह गंभीर नुकसान आपके बच्चे उठा सकते हैं। आपको बता दूं कि आजकल लोगों को मोबाइल पर गेम खेलने की आदत सी हो गई है। जब ये आदत बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलती है। जब थोड़ा सा भी टाइम मिला और फिर बच्चे मोबाइल पर गेम खेलने लगते हैं। अगर उनसे मोबाइल रखने के लिए कहा जाए तो फिर वे गुस्सा करते हैं। जब मोबाइल गेमिंग की लत या फिर आदत बहुत बुरी होती है, इसके साइड इफेक्ट सेहत पर ही नहीं बल्कि आपकी सोशल लाइफ पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है। आपको बता दूं कि बच्चों को जब मोबाइल पर गेम खेलने की लत लग जाती है तो फिर उसे मोबाइल वापस लेने पर वे नाराज हो जाते हैं। कई बार तो बच्चे हिंसक तक हो जाते हैं। जब ऐसे कई मामले सामने आए हैं जिनमें बच्चे को मोबाइल पर गेम खेलने के लिए मना किया गया तो फिर गुस्से में उन्होंने गलत कदम उठा लिया। जब वहीं पर पबजी और कुछ अन्य ऐसे गेम बच्चों के मन में मन पर बहुत गहरा प्रभाव छोड़ते हैं और उन्हें हिंसक बनाते हैं। जब मोबाइल पर गेम खेलने की लत से बच्चों की पढ़ाई पर बहुत बुरा असर होता है। जब बच्चों का ध्यान हमेशा गेम में ही लगा रहता है और फिर इस वजह से उनका फोकस पढ़ाई पर नहीं रहता है। जब उन्होंने जरा सी फुर्सत मिलते ही वे पढ़ाई करने की जगह मोबाइल मोबाइल पर गेम खेलने लगते हैं। ऐसे में वे पढ़ाई में पीछे रह जाते हैं। वहीं पर लंबे समय तक मोबाइल पर गेम खेलने से आंखों पर बुरा असर पड़ता है। जी हाँ, अगर आप ऑफिस जाते हैं और फिर आपको कंप्यूटर की स्क्रीन को देखने देखना पड़ता है तो फिर आपको इसे भी ब्रेक लेने की ज़रूरत है। या पूरे दिन फोकस पर चिपके रहना, गेमिंग करते रहना रहने से आपकी आंखों को थकान हो सकती है। इसे एस्थोरोपिया भी कहा जाता है। जहाँ आंखों की रोशनी भी कम हो सकती है। ऐसे में आपको अपना स्क्रीन टाइम कम करना है। जहाँ साथ ही साथ एंटी ग्लेयर स्पेक्स का भी इस्तेमाल करके आप कर सकते हैं। वहीं पर अगर आप लंबे समय तक किसी एक गेम को खेलते आ रहे हैं तो आपको उसकी लत लग सकती है। या किसी भी चीज़ की अति बहुत बुरी होती है। अगर किसी को गेमिंग की लग जाती है तो फिर उसे उसके अलावा कुछ नहीं दिखता है। ऐसे में जब उनको खेलने से रोकते हैं तो फिर वे गुस्सा हो जाता है या फिर हिंसक भी हो सकता है। वहीं पर अगर आप फोन को लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपकी मानसिक और शारीरिक हेल्थ पर असर पड़ता है। जब गेमिंग के दौरान लोग घंटों तक एक ही पोजीशन में बैठे रहते हैं, जब ये आपको मेंटल और फिजिकल दोनों तरह के परेशान कर सकता है। वहीं पर गेमिंग की आदत का असर आपकी सोशल लाइफ पर भी पड़ सकता है, क्योंकि गेम की लत के कारण आप अपने प्रियजनों को समय नहीं दे पाते हैं। या ऐसे लोग परिवार, दोस्तों और फिर सब लोगों से कट जाते हैं। ऐसे में आपको अपनी गेमिंग की आदत से आदत को कम करना होगा। दोस्तों, Bihar में शिक्षक पद के लिए सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे लोगों के लिए बड़ी खबर है। दरअसल हाल ही में एक अधिकारी ने बताया है कि Bihar शिक्षा विभाग ने Bihar में तीसरे चरण में छियासी हजार चार सौ छिहत्तर शिक्षकों के पदों को मंजूरी दे दी है। उन्होंने कहा है कि शिक्षा विभाग ने अनुमोदन के लिए विवरण सामान्य प्रशासन विभाग को भेज दिया है। मंजूरी के बाद इसे क्रियान्वयन के लिए Bihar लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी को भेज दिया जाएगा। कक्षा एक से पाँच तक की बात करें तो इसमें कम से कम अट्ठाईस हजार अट्ठाईस पद स्वीकृत किए गए हैं, जबकि कक्षा छः से आठ तक के लिए उन्नीस हज़ार संतावन, कक्षा नौ से दस तक के लिए सत्रह हज़ार अठारह और अंत में कक्षा ग्यारह से बारह के लिए बाईस हज़ार तीन सौ तिहत्तर पद स्वीकृत किए गए हैं। इस भर्ती का इंतजार कर रहे उम्मीदवारों को बीपीएससी ने उम्र में कोई भी छूट नहीं दी है। जब बीपीएससी ने पहले और फिर दूसरे चरण में महिलाओं के लिए उम्र सीमा में दस साल की छूट दी है। कई छात्रों का कहना है कि तीसरे चरण में उम्र सीमा में छूट नहीं दी गई, इसलिए वे मौका चूक गए। दोस्तों, अगर आप भी करोड़पति बनना चाहते हैं और आपको कोई रास्ता नहीं दिख रहा है इसके लिए, तो हम आपको भी बताएंगे विस्तार से। आपको हम बताएंगे कि आप कैसे करोड़पति बनेंगे और हर महीने आपको पचास हज़ार रुपये मिलेंगे और रिटायर होने के बाद पचास हज़ार रुपये मंथली मिलेंगे। वो कैसे, अभी हम आपको बताएंगे ना। आपको बता दूं कि एक व्यक्ति अपना पूरा जीवन एक निजी नौकरी में कमाता है और फिर रिटायर के समय उसे भविष्य में जीवित जीवित रहने के लिए पर्याप्त धन नहीं मिल पाता है। यही कारण है कि लोग रिटायरमेंट प्लान बनाते हैं और लोग नौकरी कर, करते समय हर महीने कुछ ना कुछ निवेश करते हैं, जिससे रिटायरमेंट के बाद उनका जीवन आसान हो जाता है। जी हाँ, हर कोई अपना आय के अनुसार निवेश करता है। जी अभी हम आपको बता रहे हैं कि करोड़पति बनने के बाद रिटायर होने के लिए आपको हर महीने कितने हजार रुपए निवेश करने होंगे। आपको बता दूं कि हर महीने निवेश करना जरूरी है। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर आप रिटायरमेंट के बाद करोड़पति बनना चाहते हैं तो आपको हर महीने 40 से पचास हजार रुपए से ज़्यादा की बचत करनी होगी। अब इससे पहले कि आप अपना दिमाग लगाएं, आइए हम आपको इसके पीछे की वजह बताते हैं। ये निवेश आपकी उम्र पर निर्भर करता है, यानी कि जितनी जल्दी आप बचत करना शुरू करेंगे आपको हर महीने उतने ही पैसे जमा करने होंगे, उतने ही कम पैसे जमा करने होंगे। इसे यौगिक शक्ति कहते हैं। उम्र जितनी कम होगी उतना अच्छा। अगर आप 21 साल की उम्र में निवेश करना करते हैं तो फिर आपको करीब करीब एक हज़ार रुपये का निवेश करना होगा। वहीं अगर आप 30 साल की उम्र में निवेश करते हैं शुरू करते हैं तो आपको हर महीने तीन हज़ार रुपये का निवेश करना होगा। अगर आप 10 साल की देरी करते हैं तो आपको 40 साल की उम्र में हर महीने दस हज़ार रुपये निवेश करना होगा। ये सभी आंकड़े तभी संभव है जब आपने किसी ऐसी योजना या फिर पॉलिसी में निवेश किया हो जो आपको 12 परसेंट सालाना रिटर्न देगी। इसके मुताबिक आप रिटायरमेंट के समय तक करोड़पति बन सकते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि आप जितनी जल्दी निवेश शुरू करेंगे आपको उतने ही कम पैसे चुकाने होंगे। अब आप सोचिए कि आज से 40 या 30 साल बाद एक करोड़ की कीमत क्या होगी, तब हर कोई करोड़पति होगा। जय इसके लिए आपको अपने निवेश का प्रबंधन करना होगा, जय क्योंकि हर साल आपकी सैलरी थोड़ी बढ़ जाती है। जय ऐसे में अगर आप हर साल अपना निवेश 10 प्रतिशत बढ़ाते हैं तो आपको रिटायरमेंट पर एक करोड़ नहीं बल्कि दो से तीन करोड़ रुपए मिल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bihar.